कढ़ाई में डालेंगे हम तेल और तेल को थोड़ा सा गर्म करके अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दो हरी कटी मिर्च, छोटी बारीक कटी हुई। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कटा हुआ प्याज। प्याज डालकर हम थोड़ी देर चला लेंगे। जैसे ही प्याज थोड़ा पक जाएगा, हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, जैसे ही प्याज थोड़ा पक जाएगा अब हम इस टाइम पर इसमें ऐड करेंगे एक कटा हुआ लाल टमाटर। आप एक या दो कितने भी डालें, लेकिन मैंने इसमें एक टमाटर डाला है। टमाटर डाल के थोड़ा सा हम इसे चला लेंगे और टमाटर को गलने देंगे। इसके बाद मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। नमक डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर। और धनिया पाउडर डालने के बाद अब हम इसे चला लेते हैं। इसमें अब हम ऐड करेंगे बॉईल की हुई मैक्रोनी, जिसे मैंने एक स्ट्रेनर पे रख के एक्सेस पानी को छान लिया था। इसे डाल के चला लें। थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के हिसाब से, आप तीखा जितना खाएं उतना Chilli Sauce. अगर आप कम तीखा खाना चाहते हैं तो Chilli Sauce स्किप भी कर सकते हैं। Chilli Sauce डालने के बाद हम इसमें डालेंगे Soya Sauce. इसको डालने से मैक्रोनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो मैंने दो चम्मच के हिसाब से Soya Sauce भी ऐड कर दिया। फिर हम इसमें डालेंगे विनेगर एक चम्मच। इसके बाद हम इसमें डालेंगे Tomato ketchup, जो इसके टेस्ट को बैलेंस करेगा। तो Tomato ketchup मैंने डाल दिया दो चम्मच के हिसाब से। अब हम इसे मिला लेंगे सब अच्छे से। जैसे ही मिल जाएगा अब हम इसमें डालेंगे अपना एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट। तो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है Maggi मसाला। आप इसे ज़रूर डालें, मैक्रोनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा कर देता है ये। और इसे डाल के चला लें और चलाने के बाद दो मिनट तक इसे ऐसे ही रखें और लास्ट में हरे धनिया पत्ता से डाल के सजा, अ, मिला लें। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैक्रोनी बन के बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों, मैक्रोनी बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.